और देखते हैं क्या कुछ इसके अंदर हमें मिले। तो ये हमने इसके जो है स्क्रूज फटाफट खोल लेते हैं। देख सकते हैं आप इसके टॉप में जो स्क्रूज दिए गए हैं, के लिए मैं क्षमा चाहूँगा दोस्तों। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी दोस्त बढ़िया होंगे। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ what inside video, वो भी है zebronics Zeb barrel 200 के ऊपर। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि सिस्टम के अंदर होने वाला है, तो इसलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा दोस्तों। और इसे खोलना बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए आप वीडियो को मैं कहूँगा कि कहीं भी मिस ना करें, ताकि आपको कोई भी पार्ट स्किप ना हो। मैंने हालांकि कोशिश करी है बहुत जल्दी जल्दी इसको दिखाने की, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लेंथी ना हो, लेकिन फिर भी थोड़ी लंबी हो गई हो, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको जल्दी से ओपन करते हैं और देखते हैं क्या कुछ इसके अंदर हमें मिलने वाला है, किस तरीके से अंदर से डिज़ाइन किया गया है। तो सबसे पहले जो इसके ऊपर मेटल ग्रिल है, उस पर जो है एलंकी की मदद से जो है इसके जो स्क्रू हैं वो खुलेंगे आपके। इसमें नॉर्मल आपके जो है सिंगल हेड या फोर हेड जो है स्क्रू ड्राइवर स्क्रू नहीं दिए गए हैं। यहाँ पे एलंकी की मदद से जो है आप इसके स्क्रू जो है खोल सकते हैं। तो ये हमने इसके जो है स्क्रूज फटाफट खोल लेते हैं और खोलने के बाद जो है इसकी मेटल ग्रिल को जो है हम इसमें से अलग कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने इसकी मेटल जो ग्रिल लगी हुई है इसके बाहर से, उसे हमने अलग कर लिया है। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरीके का लुक इसके अंदर है। अब इसके बाद जो यहाँ पे जो स्पीकर के ऊपर से जो LED लाइट की जो रिंग है जो प्लेस करी गई है, उसमें भी पेच दिए गए हैं, उन्हें हम जो है खोल लेंगे स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो इनको लेकिन खोलने में थोड़ी सी सावधानी आपको बरतनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि अगर इसमें, क्योंकि जो रिंग्स के जो होल्डर दिए हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा जो है डेलिकेट हैं, एक तरीके से बहुत नाजुक हैं। अगर आपने थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा कर दी तो ये एकदम से टूट जाएगा। तो इसको थोड़ा आराम से आपको खोलना पड़ेगा। तो हम दोनों स्पीकर के रिंग एक बार जो है इन्हें खोल लेते हैं और फिर दिखाते हैं आपको इसके अंदर और क्या मिलने वाला है। तो मैंने एक तरफ की रिंग खोल ली है और अब ये दूसरी तरफ की रिंग हम खोल रहे हैं। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे नीचे LED की स्ट्रिप लाइट दी गई है रिंग्स रिंग में, ये आपको दिख रही होगी दोनों में। अब इसके बाद जो है हमारे को इस स्ट्रिप को भी खोलना पड़ेगा और उससे पहले हम जो है इसके जो बैक साइड में जितने स्क्रूज दिए हैं उन्हें हम एक बार से खोल लेते हैं। तो ये इसमें बैक साइड में स्क्रूज दिए हैं। मैं जल्दी से वीडियो को आगे फॉरवर्ड कर देता हूँ और जो है आपको फटाफट से दिखाता हूँ। जो इसके साइड्स में स्क्रूज हैं आप उन्हें स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लीजिए। और ये लीजिए दोस्तों, इसके सारे स्क्रू जो है साइड बाय साइड हमने जितने भी थे वो सारे के सारे खोल लिए हैं और काफ़ी ज़्यादा स्क्रू इसमें दोस्तों हमें खोलने पड़े हैं। और ये देख सकते हैं आप इसके टॉप में जो स्क्रूज दिए गए हैं, दोनों स्क्रू जो टॉप में लगे हुए हैं, इन्हें भी जो है हम इसमें से खोल लेते हैं। तो ये दोनों स्क्रू हमने जो है इसमें स्क्रू ड्राइवर की मदद से जो है फोर हेड ही मिलेंगे आपको सारे स्क्रू इसमें अंदर। तो वो भी हमने जो है इसमें खोल लिया है। अब इसको खोलने के बाद जो है अब हम इसको जो है थोड़ा सा आगे का जो फ्रंट पोर्शन है इसे जो है हम इससे अलग करते हैं और ये कुछ इस तरीके से जो है इजीली अलग हो जाएगा इससे, ये आप देख सकते हैं। और ये है आपका स्पीकर यूनिट जो आपको ऊपर दिख रही है और इसी के ऊपर जो है आपका LED की टेल जो रिंग लाइट है वो भी आपको इसके ऊपर दिख रही होगी। यहाँ पे जो LED की रिंग लगा रखी है जो कि मल्टी कलर में LEDs हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो ये आप देख सकते हैं, ये भी हमें खोलने पड़ेंगे। इसमें भी तीन तीन स्क्रूज जो हैं एक उसमें दिए गए हैं, तीन से चार स्क्रू जो हैं एक रिंग में लगे हुए हैं। तो ये चारों स्क्रू हम खोल लेते हैं। इसी तरीके से फिर जो हम दूसरे रिंग का भी खोलेंगे और रिंग खोलने के बाद जो आप देखेंगे इसके नीचे स्पीकर दिया गया है, उसमें भी जो है आपके स्क्रूज प्लेस हुए हुए हैं। तो चार स्क्रूज पे भी लगे हुए हैं, इन्हें भी हम खोलेंगे और इसको खोलने के बाद फिर हम दिखाते हैं कि किस तरीके से ये आप देख सकते हैं। यह इसका स्पीकर जो है ये भी अलग हो गया है, रिंग भी अलग हो गई है। ऐसे ही हम जो दूसरा है उसको भी हम ओपन कर लेते हैं। तो ये लीजिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को फॉरवर्ड करते हैं और इसको भी ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से जो है अंदर स्पीकर दिखाई देता है और जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ काफ़ी लाइट मैग्नेट के साथ ये स्पीकर देखने को मिल रहा है और जो कि जो है आपका फोर चार ओम जो है और बीस वाट का ये स्पीकर है, ये आप देख सकते हैं। और आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर का जो स्पाइडर लगा हुआ है और जो कोन लगी हुई है। स्पीकर देखने में थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि क्वालिटी वाइज लाइट है, लेकिन जिस तरीके की साउंड प्रोड्यूस करता है वो बहुत अपने आप में अमेजिंग है। तो इसको एक बार जो है सोल्डरिंग आयरन की मदद से जो है हम इसमें से डिसोल्डर कर देते हैं और इसके बाद जो है इसको हटा लेते हैं। सीधे शब्दों में कहें तो इसके टाँके खोल लेते हैं और उसके बाद जो है स्पीकर को हम अलग कर लेते हैं और इसी तरीके से जो है हमें दूसरे स्पीकर को भी अलग कर लेना है। फिर इसके बाद जो है रिंग लाइट की बात आएगी। तो ये आप देख सकते हैं स्पीकर मैग्नेट बहुत ही हल्का दिया हुआ है, पतला दिया हुआ है, चार ओम बीस वाट का स्पीकर है, आप ये देख सकते हैं। इसके बाद जो है हम दूसरे स्पीकर को भी सेम इसी प्रोसेस से जो है अलग कर लेंगे। अब यहाँ पे जो है रिंग लाइट जो लगी हुई है रिंग्स में, उसमें भी जो है तीन स्ट्रिप जो लगी हुई है, तीन जो है आपके वायर कनेक्टिविटी है, उसको भी हम अलग कर लेते हैं। दोनों ही स्पीकर में से हम जो है इस वायर कनेक्टिविटी को अलग कर लेंगे और वायर कनेक्टिविटी को अलग करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ रिंग को जो है अलग कर लिया गया है। यहाँ पे जो है मल्टी LED जो दी है मल्टी कलर में, वो LED जो रिंग में जो है प्लेस्ड है। अब लीजिए दोस्तों, ये पूरी तरीके से ओपन हो चुका है फ्रंट पोर्शन से। तो यहाँ से मैं इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये आपका ओपन हो गया है। अब आप अंदर देखेंगे और अंदर का नज़ारा देख के मैं खुद चौंक गया हूँ कि बिल्कुल इसके अंदर कुछ भी नहीं है। यहाँ पे जो है सिर्फ बैटरी लगी हुई है, सेल्स जिन्हें कह सकते हो आप, जो सेल्स दिए गए हैं, दो सेल यहाँ पे यूज़ करे गए हैं। इन्हीं की मदद से जो है ये जो भी बैकअप देता है आपको डेढ़ दो घंटे का, वो इन्हीं की मदद से दे पाता है, इन्हीं दो बैटरी की मदद से, जो कि लिथियम आयन बैटरीज हैं, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे। इसके अलावा जो है सर्किट बोर्ड जो है इसके बैक पैनल में दिया गया है, और जो कि मैंने इनसे पता किया था तो उन्होंने कहा था कि हम खोल नहीं सकते अभी, क्योंकि जो है ये इन वारंटी है। यदि हम इसे ओपन करते हैं तो ये आउट ऑफ वारंटी हो जाएगा, तो इसलिए इसको खोल पाना पॉसिबल नहीं है अभी। तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा दोस्तों कि इसे खोलने की अभी परमिशन नहीं है, लेकिन क्योंकि मेरे को ये अंदर दिखाना था कि किस तरीके से अंदर ये दिया हुआ है, मुझे लगा शायद सर्किट बोर्ड भी जो है अंदर की तरफ ही होगा, लेकिन सर्किट बोर्ड इसमें बैक साइड से दिया हुआ है। और यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं जो पीसीबी दी गई है, जिसमें कि आपके टैक स्विच लगे हुए हैं जो कि आपके ऊपर पैनल पे वर्किंग के लिए दिए गए हैं। टोटल कंट्रोल और एक पीसीबी में है और पीसीबी भी एक छोटे से बॉक्स में है। तो आप सब आप समझ सकते हैं कि टेक्नोलॉजी कितनी हद तक आगे एडवांस हो गई है कि एक छोटे से पीसीबी बॉक्स की मदद से जो है, पीसीबी की मदद से ये पूरा जो सिस्टम है वो ऑपरेट हो रहा है। और दो जो सेल दिए गए हैं वो भी बहुत छोटे इसमें यूज़ किए गए हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको जो है दोबारा से जोड़ लेते हैं। और यदि दोस्तों आपको मेरी ये मेहनत, आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर से इस वीडियो को जो है आप लाइक कर दीजिएगा। और जितने भी व्यूअर फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, नोटिफिकेशंस को जो है ऑल पे सेट कर दें, ताकि मेरी इसी तरीके की टेक रिलेटेड वीडियोज़ जब भी आएँ तो आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल सके और आपको से आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।